हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE ACADEMY Chhindwara। Students, यदि आप अपने कॉलेज के प्रेफरेंस को चेंज करना चाहते हैं तो स्टूडेंट्स आप लोगों को इसके लिए क्या करना होगा इस वीडियो में मैं आपको बताने वाले हैं। लेकिन स्टूडेंट्स यदि आप अपना ब्रांच Preference Change करना चाहते हैं तो आपको वेरिफिकेशन से पहले करवाना होगा। यदि स्टूडेंट्स आप यहाँ पर अपना ब्रांच Preference Change करना चाहते हैं कि हमें कॉलेज दूसरा चाहिए स्टूडेंट्स, तो आपको स्टूडेंट्स वेरिफिकेशन से पहले ही करवाना होगा। यदि आप स्टूडेंट्स वेरिफिकेशन के बाद करवाते हैं तो आपको यहाँ पर कॉलेज नहीं मिलेगा, इस बात पर आप ध्यान दीजिएगा। तो स्टूडेंट्स जो भी बच्चे अपना ब्रांच Preference Change करवाना चाहते हैं तो वेरिफिकेशन से पहले स्टूडेंट्स ये करवा सकते हैं यदि आप करवाना चाहते हैं तो। कल लास्ट डेट है स्टूडेंट्स आपके वेरिफिकेशन की और आज लास्ट डेट है स्टूडेंट्स फॉर्म को भरने की। तो जो भी बच्चे MPPAT का फॉर्म भरना चाहते हैं काउंसलिंग के लिए तो स्टूडेंट्स बिल्कुल आप आज लास्ट डेट है, जल्दी से भर दीजिए। और कल लास्ट डेट है स्टूडेंट्स आपके वेरिफिकेशन की। तो अभ्यर्थी के द्वारा प्राथमिकता क्रम का चुनाव किया जा चुका है। यदि अब वो उसको बदलना चाहते हैं स्टूडेंट्स तो आपको क्या करना होगा स्टूडेंट्स, तो बोले सर इसके लिए हमें जाना होगा, ठीक है, मॉडिफाई चेंज ब्रांच प्रेफरेंस। तो स्टूडेंट्स ये इस पर सिर्फ कौन जा सकता है, तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता देता हूं। इस पर यदि आप जाना चाहें तो इसके लिए स्टूडेंट्स आपको क्या करना होगा उस पर मैं आपको बता देता हूं। यहां पर आपको साफ-साफ लिखा आएगा स्टूडेंट्स, देखिए ऑनलाइन पेमेंट इज डन। यदि स्टूडेंट्स आपने ऑनलाइन पेमेंट डन करवा दिए हैं और यदि आपने जाके वेरिफिकेशन करवा दिए हैं तो आप स्टूडेंट्स यहां से जाकर ब्रांच प्रेफरेंस को चेंज नहीं कर सकते हैं। तो क्या ब्रांच Preference Change हो सकता है? तो मैं बोलूंगा जी नहीं, आपके ब्रांच Preference Change नहीं हो सकते हैं। मॉडिफाई स्टूडेंट्स आप कब करवा सकते हैं? सेकंड राउंड में आप करवा सकते हैं, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में तो नहीं होगा। सेकंड राउंड की काउंसलिंग में आप चाहें तो यहाँ पर ब्रांच प्रेफरेंस को चेक कर सकते हैं, चेंज करना चाहें तो एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा। तो आई होप स्टूडेंट्स ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। ब्रांच प्रेफरेंस बहुत सारे बच्चे चेंज करना चाह रहे थे तो बिल्कुल चेंज नहीं होगा। आईडी पासवर्ड को नहीं घुमाइएगा। यदि आप स्टूडेंट्स आईडी पासवर्ड को घुमा देते हैं तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इस बार स्टूडेंट्स यदि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो नेक्स्ट ईयर इसी मोबाइल नंबर के होने पर यदि आप फॉर्म भरते हैं तो ये मोबाइल नंबर आपका वहां पर डज नॉट एग्जिट बताएगा या ऑलरेडी एग्जिट बताएगा। तो स्टूडेंट्स जब भी आप नए मोबाइल नंबर से फॉर्म भरिएगा, यदि आप नेक्स्ट ईयर फिर से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एक नए मोबाइल नंबर का यूज करके ही फॉर्म भरिएगा, और यदि आप अन्य मोबाइल नंबर से भरते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो मिलेंगे स्टूडेंट्स ऐसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।